नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS और आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की।
जबलपुर के चरगवां थाना अंतर्गत दामनखमरिया गांव में दो युवकों को एक किशोरी से प्रेम करने की सजा इतनी भयंकर मिली कि देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए। प्रेमी व उसके साथी को किशोरी के परिजनों ने दोनों सिर के बाल मुंडवाते हुए जूते चप्पलों की माला पहनाकर उनका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में वायरल कर दिया। वहीं प्रेमी और उसके साथी की रिपोर्ट पर पुलिस ने किशोरी के परिजनों के खिलाफ मामला दर्ज कर चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया था। वहीं पूरे मामले में अब एक नया मोड़ सामने आया है। दरअसल किशोरी ने पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई कि 21 मई को उसका पूरा परिवार शादी समारोह में शामिल होने गाडरवारा गए हुए थे, जहां मैं घर पर अकेली थी। तभी पास के गांव बुड़वानी में रहने वाले राजकुमार मेहरा और उसके साथी महेंद्र मेहरा उसके घर पर आ गए और अकेला देख मौका पाते ही दोनों ने मिलकर मुझे पकड़ लिया और राजकुमार मेरे साथ जबरदस्ती छेड़छाड़ी करने लगा। तभी मैं जोर से चिल्लाई तो मेरे चाचा का बेटा मुझे बचाने के लिए दौड़ पड़ा। तभी राजकुमार और महेंद्र मुझे जान से मारने की धमकी देते हुए मौके से फरार हो गए। इसके बाद दूसरे दिन जब परिजन शादी से लौटे तो पूरी घटना मैंने अपने मां को बताई। डर और बदनामी के कारण इतने दिनों तक यह बात छुपा के रखी थी। बहरहाल महिला जांच अधिकारी ज्योति दुबे ने किशोरी के बयानों के आधार पर राजकुमार मेहरा और महेंद्र के खिलाफ छेड़छाड़ और पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
एक दिनांक एक मई को थाना सिविल लाइन वरिष्ठ कार्यालय से सूचना मिली कि थाना चरगवां के अंतर्गत एक नाबालिग लड़की के साथ छेड़छाड़ हुई है, जिसकी जो उसने अपने थाना चरगवां में बदनामी के डर से एफ I R लेख नहीं कराई है। तो प्रार्थिया थाना उपस्थित आई, जिसकी रिपोर्ट पर, मौखिक रिपोर्ट पर थाना सिविल लाइन में घटनास्थल थाना चरगवां को होना पाए जाने से जीरो पर अपराध कायम करके असल कायमी हेतु थाना चरगवां भेजा गया है। प्रार्थिया द्वारा बताया गया है कि उसके गांव के राजकुमार मेहरा और महेंद्र मेहरा द्वारा उसे घर पर आकर उसका छेड़छाड़ की गई है।
ठीक है। ऐसा भी कहा जा रहा है कि नाबालिग घर में अकेली थी, उनका परिवार है कि लोग घर के बाहर गए हुए थे।
हाँ हाँ नाबालिग घर पर थे, घर के उसके माँ बाप और छोटी बहन शादी पे गाडरवारा गए हुए थे।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।